अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट्स है क्या? अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है क्या? अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है क्या? अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट्स है क्या? कितनी बार पूछ रहा है? क्वेश्चन की कोई कमी नहीं है आज। नहीं समझा है, काफी सारे क्वेश्चंस लाए हैं मैंने आपके लिए। हेलो गाइज, मैं हूं dr Kunal from biology bomb. आज देखेंगे pedigree एनालिसिस। जैसे ही ये चार्ट्स हम देखते हैं हमारे आईब्रो जो है रेज हो जाते हैं कि ये क्या है और इसको किस तरीके से हम अप्रोच करें, right. But no worries, I am going to give you an awesome trick, simply S no technique, जिसके with the help of which within five six seconds में आप will be able to derive the correct answer of this particular pedigree analysis chart, right? Okay, लेकिन आगे बढ़ने से पहले डिस्क्लेमर नंबर वन, सबसे पहले हम देखेंगे कि how to approach the particular trick. ये जो ट्रिक हम देखने वाले हैं, इस ट्रिक को हमने किस तरीके से डेवलप किया है वो हम देखेंगे ताकि हमारे कंसेप्ट स्ट्रांग हो जाए। नंबर टू, हम देखेंगे we are going to look look for multiple number of examples. अब उसकी चिंता मत करो, मैंने काफ़ी एग्जांपल्स लिए हैं, चार्ट्स लिए हैं, तो आपके कंसेप्ट जो है स्ट्रांग हो जाएंगे, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी अभी के अभी। Number three, there are rare exception जहां पे ये ट्रिक काम नहीं करती है। That's why I would like to advise you, if you want to use this trick, ये आप वीडियो जो है कंप्लीटली देखो, क्योंकि आप आधा अधूरा देखोगे, ये जो ट्रिक है ये अप्लाई कर दोगे जहाँ पे अप्लाई नहीं करनी है, एंड इन that case ये तो वही चीज़ हो जाएगी कि अभिमन्यु चक्रव्यूह में फंस गया है तो, right, and you may land up into trouble, right. So that's why video देखना है तो कंप्लीटली देखो, ताकि जो है आप, आपको पता रहे एग्जैक्टली कहाँ पे अप्लाई करना है, कहाँ पे नहीं अप्लाई करना है। Okay guys, so let's start. Okay, तो सबसे पहले हमने autosomal dominant, recessive, X linked dominant and recessive in disease किस तरीके से होते हैं ये ऑलरेडी हमने देखा है। मैं आपको यहाँ पे लिंक उसकी दे दूंगा, आप जाके वो ट्यूटोरियल देख सकते हो। यहाँ पे in this particular tutorial we are going to look for the inheritance pattern. Disease family में किस तरीके से रन होते हैं वही हम देखेंगे, that is pedigree analysis हम देखेंगे, राइट। एग्जाम में आपको पूछते हैं कि ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसीज कौन कौन से हैं। So these are the list of important autosomal dominant diseases. Okay fine. So Huntington disease is dominant disease. Simple tip, ये ट्रिक बोल लो आप कि सिंपल ट्रिक ये है इसकी कि अगर हंटिंगटन्स मतलब जिसके पास हंटर है वो डोमिनेंट है। Okay, autosomal recessive BCG, BCG vaccine, beta thalassemia, cystic fibrosis, galactosemia, these are the autosomal recessive diseases. ये हमें क्यों याद करने हैं, why you should know the names of this particular diseases, क्योंकि क्या होगा, आपको एक चार्ट दिया रहेगा, उस चार्ट में आपको पूछा जाएगा कि ये जो इनहेरिटेंस पैटर्न है पर्टिकुलर, ये ऑटोसोमल डोमिनेंट का है, रेसेसिव का है कि एक्स लिंक रिसेसिव डोमिनेंट का है, उसमें आपको ऑप्शन में एक्स लिंक रिसेसिव ये नहीं दिया जाएगा, आपको दिया जाएगा उस डिसीज का नाम। सो that's why आपको जो है इनहेरिटेंस पैटर्न किस तरीके से एनालाइज करना है वो तो मैं आज आपको बता रहा हूँ, लेकिन एनालिसिस करने के बाद you should know this diseases, these are the important one, you should write this on a paper और उसको आप स्टडी रूम में लगा लो तो काम हो जाएगा आपका। Hypophosphatemic rickets is a X linked dominant disease, important है, सिंगल एग्जांपल है। Okay, haemophilia in X link recessive haemophilia is, is the important example, X link recessive disease. Sickle cell anaemia से कुछ याद आ रहा है मुझे। देवी और सज्जनों, आज का सवाल ये रहा आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे, मुझे बताइए सिकल सेल एनीमिया में आपको पॉइंट म्यूटेशन मिलता है या फिर फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन मिलता है, right? Sickle cell anaemia a disease, it is caused by point mutation और फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन, इंपॉर्टेंट है, बताओ मुझे, राइट? ओके, सो ये है हमारी आज की टिक। तो कुछ नहीं, आपको क्या करना है, जैसे आप चार्ट देखोगे आपको सिर्फ यहाँ पे टिक करना है, एस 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 और आपका डिसीज आ जाएगा, नो एस एस आपका डिसीज आ जाएगा, बिल्कुल सिंपल है, राइट? लेकिन अब हम देखेंगे कि इस पर्टिकुलर चार्ट को हम किस तरीके से डिवाइड मतलब डिराइव कर सकते हैं, right? Okay, so autosomal dominant अगर मैं कहता हूं, राइट, सिंपल एक सिंबल आपको पता होगा, फिर भी मैं एक क्विक ब्रशअप कर लेता हूं आपका। This is a normal male, this is a normal female, this is a affected female, this is a affected male. Okay, pedigree में हम इस तरीके से फीमेल दिखाते हैं, इस तरीके से मेल दिखाते हैं, ये हो गया मदर, ये हो गया फादर, इनके जो चाइल्ड्स हैं इस तरीके से हो जाएंगे। This is a male child, this is a female child, this is a male child. Okay, अगर मैं इसको डार्क कर देता हूँ, इसका मतलब ये है कि this is a affected male, मतलब affected son. Okay fine, so these are basic one, right. अगर मैं कहता हूं कि इन पर्टिकुलर इंडिविजुअल को, मेल हो या फीमेल हो, उसको डोमिनेंट डिसीज है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये हो गया कि इनके पास डोमिनेंट जीन है। अब जीन जो है ये हेटेरोजाइगस में रहे या फिर होमोजाइगस में रहे, इसको डिसीज होगा ही होगा। डोमिनेंट अगर अलील प्रेजेंट है तो डिसीज होगा ही होगा। मैंने कहा था डोमिनेंट मतलब ये उस इलाके के भाई की तरह है, अगर वो प्रेजेंट है तो अपना इफेक्ट दिखाएगा ही दिखाएगा। लॉ ऑफ डोमिनेंस, अगर डोमिनेंट जीन है तो अपना इफेक्ट दिखाएगा ही दिखाएगा, होमोजाइगस में है या फिर हेटेरोजाइगस में है तो। X linked dominant disease, right, X Y, this is a male X Y, right, इसको एक्स लिंक्ड डोमिनेंट डिसीज है, मतलब इसके एक्स पे डोमिनेंट जीन प्रेजेंट है। ओके, फॉर एग्जांपल ए लिया है यहाँ पे, डोमिनेंट ले लो। ओके, इन दो फीमेल्स को एक्स लिंक्ड डोमिनेंट डिसीज है, इसका मतलब यह है कि X X is a female, X X is a female, इसका मतलब यह है कि इस एक्स पे एक डोमिनेंट अलील है, दोनों पे रह सकता है या फिर एक पे रहेगा तो भी इसको जो इस फीमेल को जो डिसीज होगा, क्योंकि एक भी डोमिनेंट अलील सफिशिएंट है डिसीज कॉज करने के लिए। अगर डोमिनेंट अलील अगर प्रेजेंट है तो अपना इफेक्ट दिखाएगा ही दिखाएगा, राइट। ऑटोसोमल रिसेसिव, अगर इन दोनों को ऑटोसोमल रिसेसिव डिसीज है तो इनका जीनोटाइप क्या होगा? इस small C is the recessive gene, तो अकेला जीन डिसीज नहीं कॉज कर सकता, इसको चाहिए होमोजाइगस पेयर, राइट। दो अलील प्रेजेंट होने चाहिए तभी इस पर्टिकुलर इंडिविजुअल को डिसीज होगा। अगर capital C is a normal allele अगर प्रेजेंट है और ये जो रिसेसिव अलील अगर है तो इन this case यहाँ पे इन इंडिविजुअल को डिसीज नहीं होगा, हम कहेंगे this is a carrier of a disease. Simple, right. ये चीजें मैंने आपको बताई है। Okay, X link recessive, X link recessive, X Y is a male, right, और X X is a female, X X is a female, right. अब एक्स एक्स फीमेल को डिसीज कब होगा? जब होमोजाइगस स्टेट में, मतलब स्मॉल सी स्मॉल सी अगर प्रेजेंट है तो, तो ही इसको डिसीज होगा। अगर इसके पास एक ही स्मॉल सी है और एक capital C that is normal अगर अलील है तो नॉर्मल अलील इसको बचा लेता है, राइट। इस फीमेल को इसको डिसीज नहीं होगा, हम कहेंगे this is a carrier of a disease. Okay, now X Y female, X sorry X Y male, X Y male को एक्स लिंक रिसेसिव डिसीज कब होगा? जब इसके एक्स पे रिसेसिव अगर अलील है तो, राइट। मतलब एक ही रिसेसिव अलील सफिशिएंट है मेल को एक्स लिंक रिसेसिव डिसीज देने के लिए। यहां तक क्लियर है, राइट। अब देखते हैं आगे, अब देखते हैं एक्चुअल pedigree एनालिसिस क्या होता है। ओके फाइन, अब देखते हैं आगे आगे, चलो भाई। Okay, dominant disease, for example अगर ये चाइल्ड है, इसके पास अगर डोमिनेंट जीन है तो इसके पास डोमिनेंट जीन कहाँ से आया? डोमिनेंट जीन अगर प्रेजेंट है तो अपना इफेक्ट दिखाता ही दिखाता है। इसके पास अगर डोमिनेंट जीन है तो कहाँ से आया? इसके मदर से आया होगा या तो फिर फादर से आया होगा, राइट। मतलब अगर मदर या फादर के पास अगर डोमिनेंट जीन है तो मतलब वो तो अपना इफेक्ट दिखाएगा ही दिखाएगा। यहाँ पे इस पर्टिकुलर केस में डोमिनेंट अलील जो है उसके फादर से आया है। इसका मतलब ये हो गया कि अगर चाइल्ड अगर अफेक्टेड है डोमिनेंट डिसीज से तो उसका जो पेरेंट्स है ये तो अफेक्ट रहेंगे ही रहेंगे। ये हो गया हमारा first statement, very important, right. अब देखो यहाँ पे चाइल्ड अफेक्टेड है बट पेरेंट्स अफेक्टेड नहीं है, ये क्यों हुआ, राइट। ये जो चाइल्ड अफेक्टेड है रिसेसिव, इसके पास स्मॉल सी स्मॉल सी है, इसके फादर के पास कैपिटल सी स्मॉल सी है, राइट। इसके मदर के पास कैपिटल सी स्मॉल सी है, फादर ने दिया स्मॉल सी, मदर ने भी दिया स्मॉल सी, और यहाँ पे चाइल्ड को हो गया recessive disease. इसका मतलब यह है कि अगर चाइल्ड अफेक्टेड है और उसके पेरेंट्स अफेक्टेड नहीं है, इसका मतलब वो जो डिसीज है ये है recessive disease, right. I am going to make a statements, right. हम स्टेटमेंट्स बना रहे हैं कि भाई ये चीज है तो ये है, one plus one is equal to two, two plus two is equal to four, इस टाइप से हम स्टेटमेंट बना रहे हैं। नहीं समझ में आया कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम काफी एग्जांपल देखने वाले हैं, आप कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, डोंट वरी, राइट। सो ये मैं यहाँ पे साइड में लगा देता हूं ताकि वो हमें चीज पता रहे। ओके, नाउ अगर इस पर्टिकुलर मेल को अगर एक्स लिंक डोमिनेंट डिसीज है, इसका मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे डोमिनेंट जीन अगर प्रेजेंट है, राइट, तो क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है कि ये क्या करता है, मेल अपना डोमिनेंट एक्स क्रोमोसोम अपने डॉटर को देता है, मदर भी एक्स क्रोमोसोम अपने डॉटर को देती है, तो एक्स डी यहाँ पे आ गया। इसका ही मतलब ये हो गया कि एक्स लिंक डोमिनेंट डिसीज में अगर मेल अफेक्टेड है तो उसकी सभी डॉटर्स अफेक्टेड रहेगी, राइट। अब देखो, अब देखो ध्यान से देखना, ये जो मेल है इसके पास डोमिनेंट अलील है एक्स डी वाई। अब यहाँ पे एक्स क्रोमोसोम उसको किसने दिया है, मेल को एक्स क्रोमोसोम देता है, देती है उसकी mother, right. Mother X chromosome देती है, फादर जो है ये देता है वाई क्रोमोसोम। इसका ही मतलब ये हो गया कि अगर मेल अगर एक्स लिंक डोमिनेंट डिसीज से अफेक्टेड है तो उसकी जो मदर है ये अफेक्टेड रहेगी ही रहेगी। All affected males will have the affect, all affected males will have affected mother. ध्यान से सुनना, राइट, ध्यान से सुनना। अब सिर्फ सुन लो, जजमेंट मत बनाओ, ना ही कंफ्यूज हो, राइट। आने वाले प्रॉब्लम्स में सब डिटेल में देखेंगे, रिवाइज बार बार करेंगे, don't worry. X link recessive, अगर मैं कहता हूं, अगर मैं यहां पे कहता हूं कि यहां पे ये जो मदर है इसको एक्स लिंक रेसेसिव डिसीज हुआ है, मतलब इसको क्या है, दोनों एक्स क्रोमोसोम पे रेसेसिव अलील प्रेजेंट है, ओके, दोनों एक्स क्रोमोसोम पे, तभी तो इसको डिसीज होगा। अभी इसके पहले स्लाइड में हमने वही देखा। तो मदर क्या करती है, मदर क्या करती है, ये हो गया नॉर्मल मेल, मदर अपना एक्स क्रोमोसोम अपने सन को देती है, राइट, और जो फादर है ये अपना वाई क्रोमोसोम अपने सन को देता है, राइट। इसका ही मतलब ये हो गया कि अगर मदर को एक्स लिंक रेसेसिव डिसीज है तो उसके सारे बच्चों को, मतलब सन को, लड़कों को, उसके सारे लड़कों को डिसीज हो गई होगा। All affected females will have the affected son. And the next statement, all affected females, मतलब अब ये जो फीमेल है यहाँ पे एक्सी एक्सी है, अब यहाँ पे एक्सी ये किसने दिया, एक एक्सी उसके फादर ने दिया, राइट, इसलिए ये जो फादर है ये अफेक्टेड है। इसका ही मतलब ये हो गया कि अगर फीमेल को, अगर डॉटर को अगर एक्स लिंक रेसेसिव डिसीज है तो उसके फादर को डिसीज रहेगा ही रहेगा, राइट। आपको लग रहा होगा कि ये मैं क्या बोल रहा हूँ, ये सब चीजें क्या चल रही है समझ में नहीं आ रहा, ये लग रहा होगा ना आपको।
देखो क्लियर करते कुछ भी नहीं है। अब ये स्टेटमेंट जो मैंने बनाए आपके, इस स्टेटमेंट को मैं साइड में लगा देता हूँ और ये आपका चार्ट बन जाता है। इस स्टेटमेंट को अगर आप कंबाइन करो तो, राइट। ये है अपनी आज की ट्रिक, राइट। सबसे पहले जैसे ही pedigree चार्ट आप देखोगे तो सबसे पहले आप देखोगे कि the child is affected and the parent is affected, ये कंडीशन है क्या? अगर, अगर है, यस अगर है तो आप देखोगे कि अगर all affected males have the affected daughters. आप सेकंड क्वेश्चन पूछोगे all affected males have affected mother, इन दोनों का स-, अगर आंसर एस है तो डोमिनेंट डिसीज है, अगर नो है तो ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसीज है, राइट। अगर एस है तो एक्स लिंक डोमिनेंट है, नो है तो ऑटोसोमल डोमिनेंट है। क्लियर है? अब देखते हैं आगे, right. So ready steady go, बिल्कुल सिंपल है यार, लेट्स जंप, फाइन ओके। तो जैसे ही हम pedigree एनालिसिस चार्ट देखेंगे तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे एज पर हमारी ट्रिक कि यहाँ पे child affected and parent affected एक कंडीशन हमें मिल रही है क्या, right. Child affected, parent affected, child affected, parent affected, right. मतलब हमारा जो फर्स्ट स्टेटमेंट है ये हमें मिल रहा है, that is हम कहेंगे that disease is a dominant, child affected and parent affected ये हमें मिल रहा है, so this disease is a dominant disease, right. उसके बाद हम देखेंगे कि यहाँ पे ये कंडीशन आपको मिल रही है क्या, that the affected males are having a affected daughter. ये देखो affected males are having affected daughter, ये हो रहा है क्या? ये तो अफेक्टेड है, एक डॉटर अफेक्टेड है लेकिन सेकंड तो अफेक्टेड नहीं है, मतलब हम क्या कहेंगे कि this condition is not satisfied here, okay. फिर आगे पढ़ के कोई फायदा ही नहीं है ना, एक हमें दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, राइट। तभी अगर दोनों का आंसर अगर एस है तो एक्स लिंक डोमिनेंट डिसीज रहेगा, राइट। यहाँ पे दोनों, यहाँ पे तो इसका आंसर नो आ रहा है, मतलब ये क्या है, this is a autosomal dominant disease, this is a autosomal dominant disease, okay. समझा नहीं समझा? नो प्रॉब्लम, सेकंड क्वेश्चन लेते हैं, ओके। नाउ फिर से वही हमारा कि यहाँ पे फिर से देखो child affected and parent affected ये कंडीशन आपको मिल रही है क्या? Child affected and parent affected मिल रही है क्या? चाइल्ड अफेक्टेड एंड देखो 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 चाइल्ड अफेक्टेड पेरेंट अफेक्टेड, ये तो चाइल्ड नहीं है, child affected and parent affected यहाँ पे तो मिल गया, राइट। यहाँ पे child affected and parent affected आपको नहीं मिल रहा है, मतलब ये जो फर्स्ट कंडीशन की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे ये कंडीशन हमारी सेटिस्फाई नहीं हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि ये जो डिसीज है ये है रेसेसिव डिसीज। क्या है? रेसेसिव। अब तो ये ऑटोसोमल रेसेसिव हो सकता है या तो फिर ये एक्स लिंक रेसेसिव हो सकता है। तो हम देखेंगे कि all affected females have affected son, क्या ये चीज यहाँ पे हो रही है? अफेक्टेड क्या था अपना, <laughs> मैं भी भूल गया हूँ। All affected females have affected sons, all affected females will have affected son, affected females have affected son, okay, affected females have affected son, ये चीज यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं हो रही है, राइट, ये चीज़ यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं हो रही है, मतलब इसका क्वेश्चन ये तो एस नो आ गया, लेकिन ये नो आ रहा है, ये एस नहीं आ रहा है, ये नो आ रहा है, मतलब ये जो डिसीज है ये है ऑटोसोमल रिसेसिव डिसीज। क्लियर है? नहीं क्लियर हुआ? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओके, यहाँ पे देखो फिर से, जैसे ही चार्ट आ गया तो सबसे पहले आप सबसे फर्स्ट क्वेश्चन ये पूछोगे कि child affected and parent affected, ये कंडीशन आपको मिल रही है क्या? Child affected and parent affected, okay, so this is a child affected and parent affected मिल गया। Okay, child affected and parent affected मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ये जो डिसीज है ये है डोमिनेंट डिसीज, ये डिसीज है डोमिनेंट डिसीज। अब देखते हैं आगे, अब हम देखेंगे डोमिनेंट है तो all affected males have affected daughter, ये कंडीशन हमें मिल रही है क्या? Affected males have affected daughter, clear है, मिल रही है, ओके, मतलब फर्स्ट कंडीशन तो हमें मिल गई। फिर हम देखेंगे कि all affected males have affected mother, ये कंडीशन हमें मिल रही है क्या? Affected males have affected mother, affected males have affected mother, इसका ही मतलब क्या हुआ? इसका ही मतलब क्या हुआ कि ये जो हमारा कंडीशन है दोनों सेटिस्फाई यहाँ पे हुआ है। क्या हुआ? मतलब ये जो दोनों कंडीशन हमारी यहाँ पे सेटिस्फाई हुई है, मतलब ये जो डिसीज है ये है एक्स लिंक्ड डोमिनेंट डिसीज। सिंपल है यार, नहीं क्लियर हुआ? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओके, फिर से वही कि अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट्स है क्या? अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट्स है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हो गया कि ये जो डिसीज है डोमिनेंट डिसीज है। क्लियर है? ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं कि अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड डॉटर्स है क्या? अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड डॉटर्स है क्या? Affected males have is having affected daughter, affected male को अफेक्टेड डॉटर नहीं है, मतलब क्या हुआ? इसका ही मतलब ये हुआ कि इसका आंसर है रॉन्ग, मतलब क्या है? नो, इन दोनों का आंसर है नो, मतलब क्या है? The disease is a autosomal dominant disease. क्या है? ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसीज है। ओके, नहीं समझा है? काफी सारे क्वेश्चंस लाए हैं मैंने आपके लिए। ओके, जैसे ही आप pedigree एनालिसिस देखोगे सबसे पहले आप देखोगे कि अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट्स है क्या? अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, मतलब ये जो डिसीज है ये है डोमिनेंट डिसीज, राइट। अब हम देखेंगे अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड डॉटर है क्या? अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड डॉटर नहीं है, ये देखो डॉटर अफेक्टेड नहीं है, मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि इसका आंसर है नो, मतलब ये तो डोमिनेंट तो है, मतलब ये क्या है? ये है ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसीज।
कितना सिंपल है, with in a fraction of कुछ सेकंड्स आप इसको डिराइव कर सकते हो आंसर को, कुछ भी इसमें नहीं है, राइट। देखो आगे, देखो आगे, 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 फिर से वो चार्ट, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट्स है क्या? अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट नहीं है, राइट। मतलब क्या हुआ? मतलब ये जो डिसीज है ये है रेसेसिव डिसीज, ये रहेगा अपना रेसेसिव डिसीज, राइट। अब हम देखना है ऑटोसोमल रेसेसिव है या फिर एक्स लिंक रेसेसिव है, राइट। अब देखते हैं अफेक्टेड फीमेल्स को अफेक्टेड सन्स है क्या? अफेक्टेड फीमेल्स को अफेक्टेड सन नहीं है, मतलब ये क्या रहेगा? देखो इसका आंसर है नो, नो, इसका आंसर है नो, मतलब this disease is a autosomal recessive disease. Clear है? और आगे देखते हैं, नो वरीज। ओके, फिर से अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट्स है क्या? देखो, से I am repeating this ताकि आपके माइंड में फिक्स हो जाए कि किस तरीके से अप्रोच करना है। देखो, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है क्या? अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट नहीं है, मतलब ये जो हमारा ये है यहाँ पे नो पे हम पहुंच चुके हैं, मतलब हम बात कर रहे हैं रेसेसिव डिसीज की। अब हम देखेंगे कि ऑल अफेक्टेड फीमेल्स को अफेक्टेड सन है क्या? Affected females is having affected son, affected female is having affected son, मतलब, मतलब, मतलब इसका ही मतलब क्या हो गया? इसका मतलब ये हो गया कि ये जो डिसीज है, ये जो डिसीज है ये क्या रहेगा? एक्स लिंक रेसेसिव रहेगा। ये भी कंडीशन चेक कर लेते हैं कि ऑल अफेक्टेड फीमेल्स को अफेक्टेड फादर है क्या? ऑल अफेक्टेड फीमेल्स को अफेक्टेड फादर है, अफेक्टेड फीमेल को अफेक्टेड फादर है, मतलब ये जो डिसीज है ये है एक्स लिंक रेसेसिव डिसीज। कुछ भी नहीं है, सिंपल चार्ट के अकॉर्डिंगली आपको चलना है, एस है या नो है, राइट। देखो फिर से नेक्स्ट pedigree एनालिसिस, फिर से हम देखेंगे कि अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है क्या, एस और नो बताओ। अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट नहीं है, मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि यहाँ पे हम आ पहुंचे हैं यहाँ पे नो पे, मतलब the disease which we are talking about is a recessive disease. ये हम रेसेसिव डिसीज की बात कर रहे हैं। अब हमें देखना है नेक्स्ट क्वेश्चन की अफेक्टेड फीमेल्स को अफेक्टेड सन है क्या? अफेक्टेड फीमेल्स को अफेक्टेड सन है, अफेक्टेड फीमेल्स को अफेक्टेड सन है, अफेक्टेड फीमेल को यहाँ पे भी, लेकिन ये तो अफेक्टेड नहीं है, राइट। सारे अफेक्टेड चाहिए तभी हम क्या कहेंगे, तभी हम कहते कि एक्सलिंक रेसेसिव है, लेकिन अब यहाँ पे इस फीमेल का जो सन है ये अफेक्टेड नहीं है, मतलब जिस डिसीज के बारे में हम बात कर रहे हैं इस क्वेश्चन का आ रहा है नो आंसर, अफेक्टेड फीमेल्स को affected son, answer is no, means the disease which you are talking about is a autosomal recessive disease.
Simple. और देखो आगे, क्वेश्चन की कोई कमी नहीं है आज, राइट। फिर से देखो, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट्स है क्या? ये देखो, अफेक्टेड चाइल्ड को ये है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, ओके। अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट नहीं है, मतलब क्या हुआ? नो, राइट। देखो आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या पूछना है? अगर इस क्वेश्चन का आंसर अगर नो रहा तो हमें पूछना है कि अफेक्टेड फीमेल्स को अफेक्टेड सन्स है क्या? अफेक्टेड फीमेल को अफेक्टेड सन है, लेकिन ये तो नहीं है, मतलब क्या हुआ? इसके मतलब क्या हुआ? इसका आंसर आया नो, इसका आंसर आया नो, मतलब ये जो डिसीज है ये है autosomal recessive disease. Simple, is simple, is simple. और देखो आगे, नो प्रॉब्लम, ओके। फिर से देखो, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है क्या, राइट। मैं आपको इस पे टिक करवा के लेके रहूंगा अभी। अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट्स है क्या? उल्टा मत सोचना, अफेक्टेड पेरेंट अफेक्टेड चाइल्ड, उल्टा मत जाओ। इसी तरीके से देखो कि अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट्स है क्या, यही क्वेश्चन आपको पूछना है, जैसे मैं पूछ रहा हूँ। अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, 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 राइट। मतलब क्या हुआ? मतलब इसका आंसर हमें आ रहा है एस, राइट। अब देखते हैं आगे क्या हो रहा है। अब अगर इसका आंसर एस है तो हमें क्वेश्चन करना है कि अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड डॉटर है क्या? अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड डॉटर है, उसके बाद अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड डॉटर है, राइट। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर जो है ये आ रहा है हमारा एस। फिर हमें देखना है ऑल अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड मदर है क्या? अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड मदर है क्या? अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड मदर है, अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड मदर है, अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड मदर है। मतलब क्या हुआ? इसका मतलब क्या हुआ? दोनों का आंसर एस आया, मतलब the disease which we are talking about is a X linked dominant disease. Simple है, ओके। और आगे देखो, फिर से वही क्वेश्चन पूछो कि अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट्स है क्या? अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, या अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट यहाँ पे नहीं है, मतलब हम यहाँ पे नो पे आ चुके हैं। अगर नो है तो आपको पूछना है कि ऑल अफेक्टेड फीमेल्स को अफेक्टेड सन्स है क्या? ऑल है, कुछ को नहीं, सबको होना चाहिए। All affected females have affected son, क्या ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है? Affected female affected son, affected female affected son, ये तो कंडीशन यहाँ पे आपको मिल रही है, affected female affected son, okay. मतलब इसका आंसर है S. All affected females have affected father, ये देखो है क्या, affected female have अफेक्टेड फादर, मतलब इसका आंसर भी आपको मिल रहा है एस, मतलब ये जो डिसीज है ये डिसीज रहेगा आपका X link recessive disease. Clear है ना, समझे ना? ये देखो एस का आंसर है, मतलब X link recessive disease, simple है यार। और देखो आगे, नो प्रॉब्लम। फिर से वही क्वेश्चन पूछो, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है क्या? पूछ दो, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है क्या? No, the answer is no, मतलब हम इस पोर्शन में आ पहुँचे हैं, सिंपल है, राइट। अब मुझे बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन, अफेक्टेड फीमेल को अफेक्टेड सन है क्या? अफेक्टेड फीमेल को अफेक्टेड सन नहीं है, मतलब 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 इसका आंसर है नो। इस क्वेश्चन का आंसर है नो, मतलब the disease which you are talking about is a autosomal recessive disease, right. और देखो आगे, क्वेश्चन की कोई कमी नहीं है, राइट। और आपके चाहिए तो मुझे कमेंट में बताओ, टेलीग्राम पे और क्वेश्चन डाल देंगे, पचास हंड्रेड जितने क्वेश्चन चाहिए बिल्कुल सॉल्व करेंगे, नो प्रॉब्लम एट ऑल। फिर से देखो, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है क्या? अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, राइट। अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, मतलब ये हो गए S, means the disease which you are talking about is a dominant disease. अब देखते हैं कि एक्स लिंक है या ऑटोसोमल डोमिनेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड डॉटर है क्या? अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड डॉटर तो है, अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड डॉटर तो है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड मदर है क्या? अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड मदर भी है, राइट। मतलब क्या हुआ, इन दोनों के आंसर आ गए S, means the disease which we are talking about is a X linked dominant disease. Simple. Next question फिर से देखो, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट्स है क्या? अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट यहाँ पे तो है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट यहाँ पे तो है, मतलब क्या हुआ, इसका आंसर आ गया एस, मतलब the disease which we are talking about is a dominant disease. अब क्वेश्चन है नेक्स्ट, अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड डॉटर है क्या? अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड डॉटर है क्या? अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड डॉटर है, ओके। अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड डॉटर नहीं है, मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि इसका आंसर है no, means the disease which you are talking about is a autosomal dominant disease. It's very simple, सिर्फ एक चार्ट सिंपल है, राइट। वो चार्ट किस तरीके से आपको रिमेम्बर करना है, अगर वो चाहिए तो वो भी मैं आपको बता दूँगा, नॉट एन इशू। ओके, और देखो आगे फिर से पूछो, नाउ मैं, मुझे पेन हो रहा है यहाँ पे, राइट। अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट से क्या, कितनी बार पूछूं, राइट। अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है क्या, राइट। बिल्कुल है। अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है। Next question, all affected males have affected daughter. Affected males को अफेक्टेड डॉटर है क्या? अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड डॉटर नहीं है। मींस ये जो डिसीज है ये तो डोमिनेंट है। मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ? देखो फर्स्ट कंडीशन तो एस है, ये दोनों कंडीशन है आ रही है no, means the disease which we are talking about is a autosomal dominant disease, simple. Okay, फिर से पूछो, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है क्या? अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है, चाइल्ड को पेरेंट अफेक्टेड है, चाइल्ड को पेरेंट अफेक्टेड है। मतलब यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं ये है एस। ओके, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड डॉटर है क्या? हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड डॉटर है, अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड डॉटर है, ये तो एस हो गया। अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड मदर है क्या? अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड मदर नहीं है। ध्यान में रखना, हमें दोनों क्वेश्चन के आंसर यहाँ पे एस एस चाहिए। इसका एस मिला, इसका नो मिला, means no autosomal dominant disease. This is autosomal dominant disease, be careful. Okay, now next question फिर से देखो, child affected and parent affected, ये कंडीशन सेटिस्फाई हुई क्या? देखो, child affected parent affected, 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 child affected parent affected. मतलब जो हमारी फर्स्ट कंडीशन है ये तो सेटिस्फाई हुई है। मतलब हम कहेंगे कि ये जो डिसीज है ये डिसीज है डोमिनेंट डिसीज। ओके, ये डिसीज जो है ये है अपना डोमिनेंट डिसीज। अब हमें देखना है कि ये जो है एक्स लिंक डोमिनेंट है या फिर वाई लिंक्ड डोमिनेंट है। ओके, क्या हो गया मेरे पेन को, राइट। अब हमें देखना है एक्स लिंक डोमिनेंट है या फिर वाई लिंक डोमिनेंट है, एक्स लिंक डोमिनेंट या फिर ऑटोसोमल डोमिनेंट। ध्यान से देखना, अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड डॉटर है क्या? अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड डॉटर यहाँ पे तो है, अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड डॉटर यहाँ पे तो है। ओके, मतलब ये जो हमारा क्वेश्चन है इसका आंसर आ रहा है यस। ओके, फिर देखेंगे अफेक्टेड मेल्स को अफेक्टेड मदर है क्या? अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड मदर है, अफेक्टेड मेल को अफेक्टेड मदर है। ओके, मतलब इन दोनों का, दोनों क्वेश्चन का आंसर हमारे एस आ रहा है, through the disease is X linked dominant disease. Okay, now next question, question number 19। फिर से देखो, अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट है क्या? यहाँ पे तो अफेक्टेड चाइल्ड को अफेक्टेड पेरेंट नहीं है, राइट। मतलब ये डिसीज क्या हो गया, ये हो गया नो, मतलब क्या हुआ, ये जो है रेसेसिव डिसीज हो गया। हम नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेंगे यहाँ पे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछेंगे कि अफेक्टेड फीमेल्स को अफेक्टेड सन्स है क्या? अफेक्टेड फीमेल्स, अब यहाँ पे तो कोई अफेक्टेड फीमेल है ही नहीं, राइट। अफेक्टेड फीमेल कोई है ही नहीं, मतलब हमारी ट्रिक जो है यहाँ पे स्टक हो गई है।
इस कंडीशन में हम क्या करेंगे? इस कंडीशन में आपको एक्स लिंक रेसेसिव डिसीज ये है या फिर ऑटोसोमल रेसेसिव डिसीज ये है, ये आपको रूल आउट करना पड़ेगा, राइट। एक्स लिंक में आपको क्रिस क्रॉस पैटर्न मिलता है, right, male to female, female to male, इस टाइप से जाता है, father to daughter, daughter to फिर से बाद फिर सन, मतलब क्रिस क्रॉस मिलता है आपको। एक मिनट, मेरा पेन छिप गया है यार, मेरा पेन बड़ा छिप जाता है, राइट। आपको X link diseases, X link जब डिसीज रहता है तो आपको क्रिस क्रॉस पैटर्न मिलता है, फादर टू डॉटर, फिर डॉटर के बाद उसके सन को। सो यहाँ पे कोई क्रिस क्रॉस पैटर्न नहीं मिल रहा है आपको। इसका ही मतलब ये जो डिसीज है ये तो रेसेसिव है ही, but this is autosomal recessive disease. सिर्फ आपको ये देखना है जब हमारी ट्रिक काम नहीं करेगी तो रेसेसिव डिसीज के बारे में ही वो काम नहीं करेगी। जब काम नहीं करेगी तो आपको देखना है कि क्या ये जो डिसीज है रेसेसिव पैटर्न में इनहेरिट हो रहा है, male to female, male to female. अगर male to female, male to female आ रहा है, it mean it is X link recessive. अगर रैंडमली अफेक्ट हो रहे हैं मेल एंड फीमेल, इसमें देखो सिर्फ मेल्स अफेक्ट हुए, it means it's an autosomal recessive disease. Clear है, समझा? देखो गाइस, इसमें आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। आई वुड एडवाइस यू कि आप इस ट्यूटोरियल को फिर से एक बार रिवाइंड करके फिर से देखो, इस चार्ट को प्रिपेयर करो। इस चार्ट को प्रिपेयर करना भी बिल्कुल आसान है। इस चार्ट को अगर प्रिपेयर करना है आपको तो वो भी बिल्कुल आसान है, वो भी मैं एक मिनट में आपको बता देता हूँ। चाइल्ड अफेक्टेड, पेरेंट अफेक्टेड, ये तो आपको पता रहेगा, एस नो एस नो। उसके बाद affected males and affected daughter, affected males and affected mother, मतलब क्या है, हम अपोजिट जेंडर ले रहे हैं, मेल्स डॉटर मेल्स मदर। एक मेल लिया, मेरी डॉटर मेरी मदर, अगर है तो एक्सलिंक डोमिनेंट, नहीं है तो ऑटोसोमल डोमिनेंट। मेल मेरी मदर मेरी डॉटर, इस टाइप में आप याद रखना, राइट। अफेक्टेड फीमेल्स, अब इसमें जो है इसमें जेंडर चेंज चेंज कर देना, राइट। यहाँ पे अफेक्टेड मेल्स की जगह पे फीमेल्स लिख दो, डॉटर की जगह पे सन लिख दो, तो आपका ये पोर्शन इधर से बन जाता है। अगर एट ऑल आपको ये रिमेंबर करना ही है तो ये इस तरीके से आप इसको प्रिपेयर कर सकते हो, राइट। मेल मेरी मदर मेरी डॉटर, इस तरीके से दो स्टेटमेंट आपके बन जाएंगे। और ये जो स्टेटमेंट है ये इसके अपोजिट स्टेटमेंट है, यहाँ पे मेल है तो यहाँ पे फीमेल लिखो, यहाँ पे डॉटर है तो यहाँ पे सन लिखो, तो आपका ये पोर्शन भी यहाँ पे बन जाता है। Guys, that was all about this session, right. Do let me know in the comment if you find this trick helpful. Thank you so much guys.